नमस्कार दोस्तों, एक समय की बात है, एक भव्य पर्वत की तलहटी में बसे एक शांत गांव में एक मूर्तिकार रहता था जो भगवान श्री राम के प्रति अपनी भक्ति के लिए जाना जाता था। उसका हृदय दिव्य भगवान का सम्मान करने के लिए उत्तम मूर्तियां बनाने की इच्छा से भरा हुआ था। इसकी खोज में वह उस पवित्र पर्वत पर गए जिसके बारे में कहा जाता है कि वहां अद्वितीय सौंदर्य के पत्थर थे। पहाड़ की चोटी पर पहुंचने पर उसे दो पत्थर मिले जो सूरज की रोशनी में चमक रहे थे, मानो उसे बुला रहे हों। दृढ़ निश्चय करके उसने उन्हें अपनी लॉरी पर लाद लिया और गांव वापस जाने की यात्रा पर निकल पड़ा। जैसे ही उन्होंने अपना काम शुरू किया, मूर्तिकार ने पहला पत्थर चुना और अपने हथौड़े से उसे भगवान श्री राम की आकृति में ढालना शुरू कर दिया। फिर भी जैसे ही हथौड़े की पहली चोट गूंजी, पत्थर से दया की याचना करते हुए एक करुण स्वर उभरा। उसने विनती की, कृपया रुकें, दर्द हो रहा है, मुझे हथौड़े से मत गढ़ो। पत्थर की विनती सुनकर मूर्तिकार उसकी पुकार से द्रवित होकर तुरंत रुक गया। उसने अपना ध्यान दूसरे पत्थर पर लगाया और अपनी कला शुरू की। यह पत्थर चुपचाप खड़ा रहा और हथौड़े के दर्दनाक प्रहारों को सहन करता रहा, क्योंकि मूर्तिकार बड़ी सावधानी से उसके आकार को तराश रहा था। दिन हफ्तों में बदल गए और दूसरा पत्थर धीरे धीरे भगवान श्री राम की एक लुभावनी मूर्ति में बदल गया, जिससे दिव्यता और अनुग्रह झलक रहा था। इस बीच पहला पत्थर अपरिवर्तित रहा, मूर्तिकार के औजारों से अछूता रहा। एक दिन एक पुजारी ने मंदिर के लिए भगवान श्री राम की मूर्ति की तलाश में गांव का दौरा किया। वह दूसरे पत्थर की सुंदरता से मंत्रमुग्ध हो गया, जो अब एक शानदार मूर्ति थी। उन्होंने श्रद्धापूर्वक इसके दिव्य सार को पहचानकर इसे खरीद लिया। हालांकि पहले पत्थर के लिए उन्होंने इसकी साधारण उपस्थिति को देखते हुए केवल एक मामूली राशि की पेशकश की। पुजारी दूसरे पत्थर को मंदिर में ले गया और उसे फूलों और प्रार्थनाओं से सजाकर समारोहपूर्वक प्रतिष्ठित देवता के रूप में स्थापित किया। इसे उपासकों का समर्पित ध्यान और प्यार मिला, जो इसकी भव्यता से आश्चर्यचकित थे। फिर भी पहले पत्थर को एक अलग भाग्य में धकेल दिया गया। इसका उपयोग पूजा अनुष्ठान के दौरान नारियल तोड़ने के लिए किया जाता था।
भक्तों द्वारा नारियल के कठोर प्रहार को सहन करते हुए उनकी नियति में यह विरोधाभास सभी के लिए एक सबक बन गया। पहले पत्थर ने मूर्तिकार के स्पर्श का विरोध करते हुए बाद के जीवन में खुद को कठोर व्यवहार सहते हुए पाया। इसके विपरीत दूसरा पत्थर मूर्तिकला के शुरुआती दर्द को झेलने के बाद इसे देखने वाले सभी लोगों द्वारा पूजनीय और पूजनीय था। ग्रामीणों ने सीखा कि शुरुआती चरणों के परीक्षणों और कष्टों को अपनाने से भविष्य को श्रद्धा और सम्मान से सजाया जा सकता है, जबकि शुरुआत में कठिनाइयों से दूर रहने का परिणाम जीवन भर कठिनाइयों को सहना हो सकता है। इस प्रकार उन्होंने एक बेहतर, श्रद्धेय अस्तित्व के लिए दर्द सहने के सार को समझा। यह कहानी हमें बताती है कि दर्द हमारे जीवन में वास्तविक लाभ है। देखने के लिए धन्यवाद। कृपया सब्सक्राइब करें।